Good evening friends, welcome to the session of Share Academy. Date है आज सोलह चार दो हज़ार बाईस। वीकेंड चल रहा है और वीकेंड की स्टडीज़ भी चल रही हैं और एक बेहद इंपॉर्टेंट सेशन है। उम्मीद है कि आप लोग एंजॉय करेंगे। इससे पहले का जो एक पर्टिकुलर वीडियो था लॉन्ग टर्म investing का सच, इस पर्टिकुलर वीडियो पे रिस्पांस काफ़ी अच्छा मिला था। और आप लोगों को याद होगा फ्रेंड्स, इससे पहले आप में से बहुत सारे लोगों ने पूछा था कि किसी भी कंपनी को कैसे पढ़ा जाए, तो वो जो सीरीज़ थी उसके अंतर्गत हम लोगों ने 16 पॉइंट्स का डिस्कशन आप लोगों के साथ में शेयर किया था कि वो 16 पॉइंट्स ऐसे थे जिनके आधार पर आप किसी भी कंपनी को अच्छे से पढ़ सकते हैं और आप एक मल्टी बैगर कंपनीज फाउंड कर सकते हैं। देन वो कुछ लोगों को थोड़ा सा टफ लगा तो उसमें उन्होंने कहा कि थोड़ा सा और क्लियर कर दीजिए। तो फिर एक तीन पॉइंट्स के आधार पर आप किसी भी मल्टी बैगर कंपनी को कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, एक ये वीडियो हमने डाला। इस वीडियो के बाद में आ, कुछ लोगों ने क्वेश्चन पूछा कि annual report जो किसी भी कंपनी को पढ़ने के लिए, कंपनी को आइडेंटिफाई करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है, आखिर किसी annual report को कैसे पढ़ा जाए। तो अगर आपने ये दो पॉइंट्स देख रखे हैं, ये दो वाले वीडियोस देख रखे हैं, एक तो 16 पॉइंट एनालिसिस और दूसरा ये मल्टी बैगर्स इन थ्री स्टेप, अगर आपने ये देख रखा है तो आपको ये पता चल जाएगा कि डेटा एनालाइज कैसे करना है किसी भी कंपनी का। नाउ इसके बाद में एक नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है जो कि रिलेटेड है annual report से। आपको अगर कोई भी कंपनी थोड़ा सा इन डेप्थ पढ़नी है और लंबे टाइम तक अगर अपने पोर्टफोलियो में रखना है तो इसके लिए ज़रूरी होता है कंपनी का annual report पढ़ना। बट क्वेश्चन ये है कि उस annual report के अंदर रखा क्या क्या जाए, तो उसी के लिए आज का ये सेशन है। बहुत लेमैन रखेंगे, बिल्कुल आसान भाषा होगी और टू द पॉइंट बात करेंगे, जार्गन्स कोई भी नहीं होंगे, कोई कठिन शब्द नहीं होंगे। लेकिन एक बात समझिएगा कि अगर आप में से कोई एडवांस लर्नर है तो ये उसके लिए सेशन नहीं है। ये सेशन सिर्फ और सिर्फ उन लोगों के लिए है जो मार्केट में बिल्कुल बिगिनर हैं और जिनको बिल्कुल नहीं पता है कि एनुअल रिपोर्ट्स के अंदर क्या-क्या चीज़ें निकालनी चाहिए हमको या किन-किन चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। अब मान लीजिए फॉर एग्जांपल कि आप किसी भी कंपनी की annual report पढ़ना चाहते हैं, ठीक है, और आपको ये नहीं पता कि उस annual report से बेसिकली आपको क्या-क्या इन्फॉर्मेशन लेनी है। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले किसी भी कंपनी की annual report आपको मिलेगी कहाँ, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो आप कोई भी साइट जो इस्तेमाल करते हैं, स्क्रीनर्स या फिर कहीं भी, वहाँ से आप उस कंपनी की जो मेन वेबसाइट है उस कंपनी की सीधे वेबसाइट पे चले जाइए। तो आप स्क्रीनर्स पे अगर डालते हैं, मान लीजिए कि एवीटी नेचुरल प्रोडक्ट्स है इस पर, और नीचे इसका लिंक है, यहाँ से आएंगे आप इसकी कंपनी की मेन वेबसाइट पे, तो मेन वेबसाइट पे आपको एनुअल रिपोर्ट्स मिल जाएंगे। annual report कहाँ मिलेंगी? कई बार आपको मार्केट्स में मिलेंगी, कई बार आपको जो इन्वेस्टर्स रिलेशंस हैं, इन्वेस्टर्स रिलेशन का जो टैब है वहाँ पर मिलेगी, या कई बार सीधे-सीधे डेटा फॉर्म में आ, मिलेगी यहाँ पर, या फिर आपको कई बार सीधे-सीधे इन्फॉर्मेशन होगी कि एनुअल रिपोर्ट्स, ठीक है, क्वार्टरली रिजल्ट्स, annual reports, तो आप सीधे उसके ऊपर क्लिक करेंगे, आपको कई साल की एनुअल रिपोर्ट्स मिलेंगी, आप उसको खोलिए और सीधे आपको एनुअल रिपोर्ट्स मिल जाएंगी। ना आमतौर पर जो एनुअल रिपोर्ट्स होती हैं ये तकरीबन सौ पन्ने से लेकर और डेढ़ सौ, दो सौ पेजेस तक की होती हैं, ठीक है। बट क्वेश्चन ये है कि इन डेढ़ सौ पेजेस में हम लोग को क्या निकालना चाहिए। तो ये एवीटी नेचुरल्स की annual report है। अब इसमें आप पढ़ना शुरू करेंगे तो आपको इसमें खूब सारा डेटा मिलेगा। हम लोगों ने आज का जो ये सेशन है इसके अंतर्गत ये सात पॉइंट्स निकाले हैं कि जिनको आपको किसी भी एनुअल रिपोर्ट्स के अंदर सबसे पहले ध्यान देना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ जो आप किसी भी annual report के अंदर डालेंगे वो है एक्सपीरियंस ऑफ मैनेजमेंट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप में से ज़्यादातर लोग जो मार्केट पढ़ते हैं, जो न्यू कमर्स हैं, वो कई बार ये क्वेश्चन पूछते हैं कि हमको ये कैसे पता चले कि मैनेजमेंट की इंटीग्रिटी क्या है या अच्छा मैनेजमेंट किसको कहते हैं। तो ये चीज़ आपको annual report से मिलती है। अब कैसे annual report से मिलती है? जैसे जैसे आप annual report में नीचे आते जाएंगे तो वहाँ पर आपको मिलेगा कि भाई मैनेजमेंट के अंदर जो इनकी टीम है उनका एक्सपीरियंस क्या है, वो किस क्षेत्र से हैं। अब मिसाल के लिए क्वेश्चन लीजिए कि कोई केमिकल की एक कंपनी है और उसका जो मैनेजमेंट है, उस मैनेजमेंट के अंदर कोई भी आदमी ऐसा नहीं है कि जिसका केमिकल का कोई भी एक्सपीरियंस हो, तो वो कंपनी कैसे परफॉर्म करेगी। वहीं दूसरी तरफ एक कंपनी ऐसी है कि जो केमिकल इंडस्ट्री से रिलेटेड है और जो उसके मैनेजमेंट में टॉप के तीन चार लोग हैं, उनके पास केमिकल इंडस्ट्री का ही दस साल का, बीस साल का, तीस साल का तजुर्बा है। तो आप सोचिए कि वो जो मैनेजमेंट है वो अपनी कंपनी को आगे किस तरह से ले जाएगा। तो दोनों सिचुएशंस में अंतर है। इसलिए जो सबसे पहली चीज़ आपको उठानी चाहिए किसी भी annual report में वो है एक्सपीरियंस ऑफ मैनेजमेंट, ठीक है, कि मैनेजमेंट का एक्सपीरियंस कैसा है। कई कई बार ऐसा होता है कि आप किसी कंपनी को देखेंगे तो उसमें जो मैनेजमेंट की टॉप पोजीशंस हैं उनके अंदर उनके फैमिली मेम्बर्स ही भरे हुए हैं, चाचा भतीजा बेटा बहन भाई सब बैठा हुआ है। ऐसे मैनेजमेंट से थोड़ा सा दूर रहिए। जब किसी भी कंपनी के मैनेजमेंट में अलग अलग क्षेत्र के लोग हों जो एक परिवार से रिलेटेड ना हो, तब ऐसे मैनेजमेंट के ऊपर थोड़ा सा ज़्यादा भरोसा होता है। Now second important चीज़ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, that is related party transaction. Now क्या होता है रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन? आप जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो annual report का ही एक पर्टिकुलर पार्ट है, that is called related party transaction. इसमें होता यह है कि मान लीजिए एक बड़ी कंपनी हमारी अपनी है खुद की, उसके बाद हमने अपनी छोटी कुछ सब्सिडरी कंपनीज भी बनाई हैं, तो हमारी बड़ी कंपनी जो माल उठाती है वो हमारी छोटी सब्सिडरी कंपनी से ही उठाती है जो कच्चा माल है, और उसके बाद जो प्रोडक्ट बनता है वो खैर मार्केट में सप्लाई करती है। अब अगर हमारी बड़ी कंपनी हमारी सारी छोटी कंपनी से ही कच्चा माल उठा रही है तो इसका मतलब है कि हमारी जो दोनों पार्टीज़ हैं वो रिलेटेड हैं एक दूसरे से, और जो पैसा का आदान प्रदान है वो आपस में ही एक दूसरी कंपनी में ही हो रहा है जो कि हमारे एक ही छा, मतलब छाते के नीचे हैं। अब ये चीज़ हमेशा बुरी नहीं होती रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस, लेकिन कुछ नियम हैं जिनके तहत ये कहा जाता है कि भाई अगर दस परसेंट से ज़्यादा रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन हो रहा है, यानी पूरी कंपनी का टर्नओवर अगर सौ रुपये का है और अगर दस रुपये तक आप आपस की जो कंपनियां हैं इनके बीच में ट्रांजैक्शन कर रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर दस परसेंट से ऊपर जा रहे हो तो फिर थोड़ा सा वहाँ पे एक शक पैदा होता है। तो रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन ज़रूर देखिए, ये आप जब annual report पढ़ेंगे तो उसमें पूरा पूरा चैप्टर आपको मिलेगा रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन। उसके अंदर कंपनी ये पूरी तरह से डिस्क्लोज करती है कि भैया हमने जो पूरा धंधा किया है साल भर का, उसमें से कितना पैसा है जो रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन में इस्तेमाल किया है। वर्टॉस कंपनी जो थी जिसका चार्ट बहुत शानदार तरीके से गिरा था, इसके अंदर जो एक पर्टिकुलर इशू था आप लोग को हम बताते हैं, इसको ध्यान से देखिएगा। वर्टॉस के अंदर इसमें ये एक इशू रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस का आया था। ये पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन हम लोग को इस पर्टिकुलर जगह पर कहीं पर मिली थी और यहाँ से हम लोग कंपनी से बाहर हुए थे। उसके बाद कंपनी बहुत गंदे तरीके से गिरी थी। तो ये रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है जिससे कि आपको ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। और इसमें भी बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ इतना देखिए कि टोटल डेटा कितना है, मतलब कि टोटल टर्नओवर साल का कितना हुआ है, उसमें से रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस कितना हो रहा है, ठीक है। Then third है इंक्रीज इन रेम्यूनरेशन। Now मतलब बिजनेस की समस्या ये है कि यहाँ शब्द इतने कठिन रखे जाते हैं ना, तो रेम्यूनरेशन का बिल्कुल सीधा मतलब एकदम हिंदी भाषा में कहें कि भैया पैसा कितना आपने दिया है, किसको, जो कंपनी के टॉप बॉस हैं, सीईओज हैं, सीएफओज हैं, जो कंपनी की ऑडिट टीम है, ठीक है, जो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हैं। अब एक चीज़ सोचिए कि एक कोई कंपनी है जिसका साल दर साल मुनाफा केवल दो परसेंट या तीन परसेंट बढ़ रहा है, लेकिन जो कंपनी का मेन सीईओ है या कंपनी का मेन एमडी है उसकी सैलरी दस दस परसेंट बढ़ रही है, तो ये कंपनी कितने टाइम तक सर्वाइव कर पाएगी? इसलिए एक जो annual report है उसका एक पार्ट होता है इंक्रीज इन रेम्यूनरेशन, ठीक है। तो रेम्यूनरेशन का मतलब है कि आप अपने सीईओ, एमडी या जो कहने का मतलब है कि टॉप बॉसेज हैं उनकी सैलरी में आप साल दर साल कितना इजाफा कर रहे हो, ये बहुत ज़रूरी है। क्यों? बड़ी कंपनी अगर है, लाख करोड़ दो लाख करोड़ का मार्केट कैप कंपनी का है, तो वो कंपनी स्टैब्लिश हो चुकी है, बढ़िया पैसा कमा रही है, तब आप चाहे तो अपने सीईओज अपने एमडी की सैलरी में बढ़ोतरी कर सकते हो, उसमें कोई समस्या नहीं है। लेकिन अगर कंपनी छोटी है, अभी 200-300 करोड़ का मार्केट कैप है, कंपनी अभी खुद को स्टैब्लिश कर रही है, और उतने में ही आप क्या करते हो कि अपने जो टॉप बॉसेज हैं उनकी सैलरी में आप अनयूजुअल तरीके से ग्रोथ करते हो, तो इसका मतलब क्या है? आपने कई बार सुना होगा कि कहते हैं कि मैनेजमेंट पैसा लेके भाग गया। ये सुनी होगी आपने बात कि मैनेजमेंट या मैनेजमेंट कंपनी का जो पैसा है वो साइफन ऑफ कर रहा है, ये कहीं ना कहीं उससे रिलेटेड होता है। आपको ये देखना चाहिए कि आपकी कंपनी कितना प्रॉफिट जनरेट कर रही है और उसकी तुलना में मैनेजमेंट को कितना पैसा जा रहा है। अब इसमें एक चीज़ और होती है इंक्रीज इन रेम्यूनरेशन में, इसमें होता है कि आम एम्प्लॉयज़ की सैलरी में कितनी बढ़ोतरी हुई है और जो टॉप बॉसेस हैं उनकी सैलरी में कितनी बढ़ोतरी हुई। तो आम एम्प्लॉयज़ की सैलरी में अगर बढ़ोतरी मान लीजिए हुई है सात परसेंट की, सेवन परसेंट की ईयर ऑन ईयर, और जो टॉप बॉसेस हैं उनकी सैलरी में बढ़ोतरी हुई है ट्वेंटी फाइव परसेंट की, तो ये चीज़ जस्टिफाइड नहीं है। आप कई बार बहुत अच्छे मैनेजमेंट्स को देखेंगे कि वो अपनी सैलरी में बढ़ोतरी नहीं लेते, भाई ऑलरेडी उनके पास में पैकेज ही तगड़ा होता है उनका, मतलब महीने का कई लाख रुपए की तो सैलरी होती है। तो जो बहुत ऐसे मैनेजमेंट हैं कि जो अपनी कंपनी को बढ़ा, बढ़, मतलब बढ़ता हुआ देखना चाहते हैं, वो क्या करते हैं, वो अपनी सैलरी में इंक्रीज लेते ही नहीं है। वो कहते हैं कि जितनी सैलरी मिल रही है इतनी ठीक है, पाँच दस साल में इंक्रीज नहीं लेंगे यार, तुम कंपनी को बढ़ाओ पहले, कंपनी बढ़ जाएगी तो बाद में हमको तो पैसा मिल ही जाएगा, ठीक है। तो ये दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है कि आम आदमी की सैलरी की तुलना में टॉप बॉसेस की सैलरी कितनी बढ़ रही है, प्लस क्या कई बार ऐसा टॉप बॉसेज हैं कि जो अपनी सैलरी में इंक्रीज ले ही नहीं रहे हैं। अगर ऐसी कंपनी मिल रही है आपको और बाकी का बिजनेस मॉडल बढ़िया है, तो समझिए कि आपके पास में कंपनी का मैनेजमेंट या टॉप बॉसेस बहुत बढ़िया मिल रहे हैं। ये चीज़ आपको कंपनी की annual report में मिलेगी। इसके बाद है इनोवेशन एंड एंट्री बैरियर्स। ये बड़ी मज़ेदार चीज़ है। एबीटी नेचुरल की रिपोर्ट जब आप पढ़ेंगे तो इसके अंदर आपको एक बड़ी मज़ेदार चीज़ मिलेगी। रोज़ मैरी का इन्होंने एक्सट्रैक्ट निकाला और जो ये होते हैं सनफ्लावर, इनका एक एक्सट्रैक्ट, उसके बारे में ये लोग अपनी जो annual report है उसमें ये बताते हैं कि भाई हम ये जो काम कर रहे हैं या हमारा एक जो ये पर्टिकुलर प्रोडक्ट है ये हमारे अलावा और कोई नहीं बनाता है दुनिया में। तो यहाँ से आपको एक एंट्री बैरियर मिलता है, आपको ये पता चलता है कि कंपनी ये जो प्रोडक्ट बना रही है इस प्रोडक्ट को इस कंपनी के अलावा और कोई नहीं बनाता। और जब आपको ये चीज़ें पता चलती हैं कि भाई कंपनी अपने भविष्य के लिए कौन-कौन से नए इनोवेशन कर रही है, या कंपनी के पास में कोई ऐसा प्रोडक्ट जिसमें एंट्री बैरियर है जिसमें दूसरी कंपनी आ ही नहीं सकती, तो ये उस कंपनी के लिए भविष्य में बहुत बढ़िया कैश फ्लो का एक जरिया बन सकता है। वो कंपनी अपना प्रोडक्ट जब बेचेगी तो जितने रेट पर चाहेगी उतने रेट पर बेचेगी। ये इन्फॉर्मेशन आपको कहाँ से मिलती है? वो आपको annual report से मिलती है। कंपनी की क्वार्टरली रिपोर्ट्स में भी होती है, annual reports में भी होती है। और यही वजह है कि आप लोग कई बार पूछते हैं कि सोनाकॉम आपको इतनी क्यों पसंद है, तो हम आपसे सिंपल एक चीज़ कहते हैं, हम कहते हैं यार उसकी annual report जाके पढ़ो, तुमको अपने आप पता चल जाएगा कि सोनाकॉम क्यों पसंद है। क्योंकि annual report के अंदर सोनाकॉम का पूरा डिटेल दिया हुआ है कि उन्होंने बैटरीज जो ये मशीन्स हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल की, वो कहाँ से शुरुआत की थी और उनका विजन है कि वो भविष्य में कहाँ तक जाना चाहते हैं। ये सब कुछ आपको उसके annual report में मिल जाता है। Then six बहुत इंपॉर्टेंट है, रिस्क इन बिजनेस। आमतौर पर हम लोग क्या करते हैं कि अपने दोस्त जब चुनते हैं तो उनकी अच्छाइयाँ देख लेते हैं लेकिन बुराइयाँ नहीं देखते। ये चीज़ आपको annual report में मिलती है। annual report जब कभी भी बनाई जाती है तो उसके अंदर सारी डिटेल्स दी जाती हैं कि हमारी अच्छाई और हमारी बुराई। तो annual report का एक पार्ट होता है जिसके अंदर है रिस्क इन बिजनेस। क्या बताता है रिस्क इन बिजनेस? इसको अगर फाइनेंस की भाषा में कहते हैं तो ये नेगेटिव पॉइंट्स होते हैं कि भाई हमारी कंपनी अच्छा अच्छा तो ये सब कर रही है, लेकिन ऐसा क्या हो सकता है कि जो कंपनी के विरोध में जा सकता है भविष्य में, जिसकी वजह से कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी पर असर पड़ सकता है। तो उसके अंदर वो बताते हैं कि ऐसा हो सकता है कि जो हम प्रोडक्ट बना रहे हैं ये प्रोडक्ट दूसरे देशों के अंदर भी डेवलप किया जा रहा है, या कोई और कंपनी है जो इसके अंदर डेवलप करने की कोशिश कर रही है, या कई बार कंपनी कहती है कि जो ये हमारा प्रोडक्ट है ये इतने हाई मार्जिन पे हम बेचते हैं कि मतलब सौ रुपये में पचपन रुपये हम मुनाफा ले लेते हैं कि दूसरी कंपनीज भी आ रही हैं मार्केट में कॉम्पिटिशन में। तो रिस्क इन बिजनेस का एक पर्टिकुलर पार्ट होता है जो आपको annual report में दिखता है। उसको पढ़ने से आपको ये पता चलता है कि अगर हम इस बिजनेस के अंदर पाँच साल या दस साल रुके रहते हैं तो हमको मुनाफा ज़्यादा होगा या कम होगा, ठीक है। तो ये रिस्क इन बिजनेस पढ़ना बहुत ज़रूरी है। और सेवेंथ और सबसे लास्ट है कि जो ऑडिटर्स रिपोर्ट, मतलब कि किसी भी कंपनी का जो ऑडिटर्स का रिपोर्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आमतौर पर यह माना जाता है कि जो ऑडिटर्स हैं वो इंडिपेंडेंट हैं। इसकी वजह क्या है कि अगर ऑडिटर ऑडिट करने में कंपनी के साथ किसी तरह का अगर साठगांठ रखते हैं और भविष्य में अगर ये पता चलता है कि उन्होंने कुछ गलत तरीके से ऑडिट किया है कंपनी को, तो कई बार उनकी जो अपनी डिग्री है, उनका जो अपना प्रोफेशन है, उसके ऊपर जो कंपनी एक्ट है या ऑडिटर्स एक्ट है, उनके तहत क्या होता है कि कार्रवाई हो जाती है, तो वो भविष्य में फिर अपना करियर नहीं बना पाते। इस डर से ज़्यादातर जो ऑडिटर्स हैं वो ईमानदारी से काम करते हैं। तो ऑडिटर्स रिपोर्ट में आपको एक चीज़ देखनी चाहिए कि ऑडिटर्स ने कंपनी से जो भी डॉक्यूमेंट्स मांगे हैं ऑडिट करने के लिए, इंडिपेंडेंट ऑडिट ऑडिटर्स ने वो जो रिपोर्ट्स है वो कंपनी ने प्रोवाइड की या नहीं, प्लस ऑडिटर्स ने किसी तरह का कोई एडवर्स रिमार्क तो नहीं डाला है कि कंपनी से जब हमने ये डॉक्यूमेंट्स मांगा तो कंपनी ने भाई ये डॉक्यूमेंट प्रोवाइड नहीं किया, या यहाँ पर थोड़ा सा हमको कुछ इशू लग रहा है, ऐसा कुछ तो ऑडिटर्स की रिपोर्ट में नहीं है। इसलिए ऑडिटर रिपोर्ट पढ़ना बहुत ज़रूरी है। अब एक बात समझिएगा, दोबारा से एक बार रिपीट कर देते हैं कि किसी भी annual report को अगर आप पढ़ रहे हैं तो उसमें सबसे पहली चीज़ है कि एक्सपीरियंस ऑफ मैनेजमेंट आपको देखना है, रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस देखने हैं, जो कंपनी के टॉप मैनेजमेंट और कंपनी के जो वर्कर्स हैं उनके बीच में जो सैलरी को लेकर जो ग्रोथ है वो कितनी है, इसको कंपेयर करिएगा कंपनी के मुनाफे की ग्रोथ से। Then business in detail, detail के अंदर बिजनेस होता है कि कंपनी क्या कर रही है, कैसे कर रही है, ये सब कुछ पूरा का पूरा annual report के अंदर होता है। Then innovation and entry barriers, ये उसके अंदर पड़ा होता है कि कंपनी क्या बना रही है और ऐसा कौन सा प्रोडक्ट है जिसमें कोई और कंपनी नहीं आ सकती है। देन रिस्क इन बिजनेस की कंपनी के जो बिजनेस है उसमें कौन-कौन से रिस्क आ सकते हैं भविष्य में। उसके बाद है ऑडिटर्स रिपोर्ट, ठीक है। अब क्वेश्चन है कि क्या सिर्फ इतना ही पढ़ना है? आंसर है नहीं। अगर आप और पढ़ना चाहते हैं तो आप कंपनी की जो annual report है इसके अंदर बिल्कुल डिटेल में जा सकते हैं। बट जैसा कि हमने शुरुआत में कहा था, ये सेशन केवल उन लोगों के लिए जो बिल्कुल बेसिक है अभी, जिनको बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है। अब देखिए, एक बार हमने आपको अगर सहारा लेकर चलना सिखा दिया तो उसके बाद दौड़ना आप अपने आप सीख लेंगे। हमारा मकसद है केवल आपको सहारा लेके चलना सिखाना। आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे, मतलब हमारे लाइव सेशन में तकरीबन डेढ़ हज़ार के करीब लोग होते हैं और गारंटी हमारी कि 200 लोग या 300 लोगों से ज़्यादा कोई ऐसा नहीं होगा इंसान जो annual report पढ़ता हो। वो हमको मालूम है, ये नेचर है हमारा कि आदमी भागता है पढ़ाई से, मेहनत नहीं करना चाहता है। बट एनुअल रिपोर्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। आप अगर हफ्ते में दो या तीन एनुअल रिपोर्ट्स भी पढ़ रहे हैं तो ये समझिए कि आपका पोर्टफोलियो कोई बीट नहीं कर सकता है साल में, ये एकदम गारंटीड चीज़ है, ठीक है ना। अब एक मज़ेदार चीज़ कि अगर एनुअल रिपोर्ट्स में इतनी अच्छाई होती है, अगर एनुअल रिपोर्ट्स इतनी मज़ेदार होती हैं, तो आपकी मदद के लिए हम आपको एक काम करते हैं, हम कुछ कंपनियां सजेस्ट करते हैं जिनकी एनुअल रिपोर्ट्स आपको पढ़नी शुरू करनी चाहिए। उससे होगा क्या, देखिए, अगर आप मान लीजिए कि शुरुआत में आप कोई ऐसी annual report पढ़ेंगे जो आपको बोरिंग लगेगी तो आपको मज़ा नहीं आएगा। हम आपको कुछ ऐसी annual report सजेस्ट करते हैं कि जिनको पढ़ने में आपको मज़ा आए, ठीक है। सबसे पहला है मोल्डटेक पैकेजिंग, इसकी annual report उठाइएगा और इसको पढ़िएगा। उससे होगा क्या, आपको इसके बिजनेस के बारे में एक ऐसी इनसाइड स्टोरी पता चलेगी कि आप मतलब जिस समय आप पढ़ रहे होंगे उस समय आपको मज़ा आ जाएगा, बिल्कुल वाव फैक्टर मिलेगा। आप कहेंगे कि यार ये तो मज़ेदार चीज़ है, ये तो मतलब श्योर शॉट इन्वेस्टमेंट की स्ट्रेटजी है। सेकंड है सोना कॉम या सोना प्रिसीजन जिसका नाम है, इसकी annual report पढ़िएगा। ये दो एनुअल रिपोर्ट्स होने के बाद में तीसरी annual report आप पढ़िएगा रेडिको खेतान की, ठीक है। और इस बार की या पिछले साल की, दोनों में से कोई भी annual report मिल जाती है आपको, वो annual report आप पढ़िए। ये तीन एनुअल रिपोर्ट्स आप पढ़ेंगे, इन तीनों के अंदर आपको एक वाव फैक्टर मिलेगा। वो वाव फैक्टर आपको एनुअल रिपोर्ट्स पढ़ने के लिए और ज़्यादा प्रेरित करेगा, ठीक है। तो ये सात पॉइंट्स हैं। अब इन सात पॉइंट्स के साथ में आपको एक काम करना है, क्या कि एनुअल रिपोर्ट्स कभी भी पढ़िए तो ऐसा मत कीजिए कि नॉर्मल एक बुक की तरह उसको पढ़ते जा रहे हैं। अपने पास में एक नोट्स रखिए, उन नोट्स में जब आप annual report पढ़ते हैं तो ये सात पॉइंट्स लिख दीजिए। अब इन सात पॉइंट्स में आपको सात टॉपिक्स हैं, हेडिंग्स की, जैसे एक्सपीरियंस ऑफ मैनेजमेंट, तो आप केमिकल इंडस्ट्री पढ़ रहे हैं तो मैनेजमेंट के पास में क्या क्या एक्सपीरियंस है उसके साथ में लिखिए। जब आप इस तरह की एक रिपोर्ट फॉर्म करते हैं जो करीब एक पेज की होती है, उसमें ढाई सौ तीन सौ शब्दों से ज़्यादा नहीं होंगे, तब आपको annual report पढ़ने में ज़्यादा मज़ा आएगा। वो ज़्यादा annual report आपके लिए प्रॉफिटेबल होगी और समझने वाली होगी। तब भविष्य में आप जब कभी भी किसी कंपनी का डिस्कशन करने के लिए बैठेंगे तब आप बेहतर तरीके से डिस्कशन कर पाएंगे, ठीक है। सो ये हमारे सात पॉइंट्स थे सिर्फ और सिर्फ बिगिनर्स के लिए, जो बिगिनर्स हैं उनके लिए है, ठीक है। आ, ये सेशन कोशिश करनी थी ब्रदर बिल्कुल छोटा रखने की, फिर भी पंद्रह मिनट का हो गया है। और नो डाउट हम आपको अभी भी बता रहे हैं कि आप में से वो लोग जो बिल्कुल शुरुआत कर रहे हैं एनुअल रिपोर्ट्स पढ़ने की, ये बोरिंग होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है कि ये बोरिंग होगा आपके लिए, क्योंकि स्टडी, एजुकेशन, हार्ड स्टडीज़, मेहनत, ये सब कुछ बोरिंग होता है। अगर ऐसा नहीं होता तो पिरामिड के टॉप पर सिर्फ कुछ ही लोग नहीं होते, ठीक है। तो ये बोरिंग होगा नो डाउट, बट अगर आप इन तीन बताई हुई हमारी कंपनियों से एनुअल रिपोर्ट्स पढ़ना शुरू करेंगे तो यकीन मानिए आपको किसी भी और चैनल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको कुछ और स्टडी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपकी आदत लग जाएगी और ये इतनी भयानक लत लगेगी कि रात रात भर बैठ के आप annual report ही पढ़ेंगे। और उसके बाद हमारी गारंटी है इस चीज़ की कि आप इस चैनल को दोबारा कभी भी नहीं देखेंगे, ठीक है ना। इसको अनसब्सक्राइब करके आप निकल जाएंगे, आराम से शांति से बैठेंगे, क्योंकि आपको मालूम है कि तब कौन सी कंपनी मल्टी बैगर है और आप अपने आप मल्टी बैगर्स ढूंढना शुरू करेंगे। आप खुद ही हम लोग को आके बताएंगे कि भाई ये कंपनी बढ़िया है, इसको देखो, ये कंपनी अच्छी है, इसको देखो, बजाय हमसे पूछने के कि कौन सी कंपनी देखी जाए, ठीक है। सो छोटा सा सेशन रखना था, लेमैन लैंग्वेज रखना था, इसलिए लेमैन लैंग्वेज में रखा है। अब अगेन हमको सिर्फ एक ही चीज़ चाहिए आपसे, जो हम हमेशा आपसे कहते हैं, और वो क्या है? वो है कि आपके कमेंट्स। देखिए, आप सिर्फ और सिर्फ कमेंट इंपॉर्टेंट है, आप लाइक शेयर नहीं करना है, कुछ मत करो। आपके कमेंट से हम लोगों को ये पता चलता है कि जो भविष्य में आगे आने वाली वीडियोज़ हैं उनको हमको किस तरह से थोड़ा सा बेहतर करना है, और इस वजह से ये जो लॉन्ग टर्म investing का सच है इसको बहुत बढ़िया रिस्पॉन्स मिला था, हमको बहुत मज़ा आया, ठीक है। सो अपने कमेंट्स करके बताइए एक चीज़ कि आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो अभी से पहले एनुअल रिपोर्ट्स पढ़ते थे। प्लस ईमानदारी के साथ में एक annual report पढ़िएगा और जो आप annual report पढ़ते हैं उसके बारे में दो से तीन लाइनें केवल, इससे ज़्यादा नहीं, दो से तीन लाइनें annual report पढ़ने के बाद इस कमेंट के कमेंट बॉक्स में डालिएगा। अगर आपको कोई एक नई कंपनी अच्छी मिलती है, उसकी एनुअल रिपोर्ट्स में कुछ बढ़िया चीज़ मिलती है, तो नीचे कमेंट बॉक्स में डालिएगा। अगर हमको लगा कि वो कंपनी अच्छी होगी तो भविष्य में हम उसके ऊपर पूरा एक डिटेल वीडियो बनाएंगे और उस वीडियो में आपका जिक्र भी करेंगे कि आप लोग हमारी मदद कर रहे हो। और हाँ, ये पर्टिकुलर वीडियो हम लोग के टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ने का एक माध्यम हो सकता है। अगर आपकी annual report में दम हुआ, आपकी कंपनी में दम हुआ, तो आपको डायरेक्ट वाइल्ड कार्ड एंट्री देके हम लोग अपने टेलीग्राम ग्रुप में ऐड कर लेंगे। सो उम्मीद है कि आज का ये सेशन थोड़ा बहुत आप लोग के लिए जानकारी वाला रहा होगा। अगर है ऐसा तो कमेंट्स करके हमको बताइएगा। अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए। Thank you very much, have a nice day, bye bye.